हेलो एवरीवन, रुई जैसे नरम सॉफ्ट मुलायम और बिल्कुल स्पंची आज हम दही बड़े बनाने वाले हैं। तो आज मैं आपके लिए Holi Special दही बड़ा लेके आई हूँ। होली का त्यौहार आए और हम दही बड़े ना बनाएं, ऐसा हो ही नहीं सकता। आज मैं आपके लिए ऐसे ही दही भल्ले की रेसिपी लेकर आई हूँ जो बिल्कुल सॉफ्ट मुलायम रुई जैसे हैं। तो आप इसको एक बार बनाएंगे तो आप इसको बार-बार बनाएंगे। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को मेरे साथ। चलो चलते हैं बनाने के प्रोसेस पर। पहले लेंगे हम उड़द दाल एक कटोरी और लेंगे मूंग दाल भी एक कटोरी। दोनों दालों की मात्रा हमारी बराबर होनी चाहिए, इक्वल होनी चाहिए, जितनी भी लो हो आप, लेकिन दोनों बराबर लेना। अब इसको हम वॉश कर लेंगे। जो भी इस पे डस्ट व मिट्टी है वो निकल जाएगी। अच्छे से दाल को पहले आप वॉश कर लीजिएगा और फिर इसको हम अच्छे पानी से यानी कि ताज़ा पानी से इसको हम भिगो कर रख देंगे। चार या पाँच घंटे तक ये भीग जाती है। अगर आप दही बड़े सुबह बना रहे हो तो आप नाइट ओवर इसको भिगो सकते हो। अगर आप शाम को बना रहे हो तो आप इसको सुबह भिगो कर रख सकते हो। तो चार या पाँच घंटे में ये भीग जाती है। तो मैंने इसको भिगोने रख दिया था, तो ये मेरे देखो भीग चुका है। उड़द दाल भी हमारी भीग चुकी है और मूंग दाल भी हमारी भीग चुकी है। अब जो ये पानी है इसको हम मतलब गिरा देंगे। फ्रेश पानी से इसको एक बार हम अच्छे से और वॉश कर लेंगे। अब लेंगे हम मिक्सी जार। मिक्सी जार में हम दाल को डालेंगे। दोनों दाल को आप इकट्ठा डाल लीजिएगा। अगर आपकी दाल की मात्रा ज़्यादा है तो थोड़ा-थोड़ा कर कर आप पीसेगा, लेकिन दोनों को इकट्ठा करके पीसेगा, क्योंकि उड़द दाल जो होती है अगर आप अकेला उड़द दाल को पीसोगे ना तो वो मिक्सी जार में फंस जाती है, क्योंकि वो चिक-, चिकनाहट वाली होती है तो वो फंस जाती है। तो इसलिए आप चम्मच की सहायता से उसको बार-बार हिलाते रहिएगा और फिर इसको मिक्सी जार में पीसते रहिएगा। थोड़ा-थोड़ा कर कर आप पीसिएगा। हमारा जो बैटर है इस तरह से होना चाहिए, ना ही बिल्कुल पतला होना चाहिए और ना ही ज़्यादा मोटा, तो मज़ा नहीं आएगा। तो मीडियम साइज़ का आपका होना चाहिए, हल्का हल्का सा इसमें थोड़े थोड़े से दाने होने चाहिए। तो ऐसा बैटर हमारा होना चाहिए। अब इसको हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। ध्यान रहे कि बर्तन आपका यहाँ बड़ा होना चाहिए, क्योंकि जब इसको आप फेंटोगे तो आपको थोड़ा स्पेस चाहिए होगा। छोटे बर्तन में डालोगे तो आप जल्दी से फेंट नहीं पाओगे। तो जब उसको हम बाद में फेंटेंगे, पहले हम बना लेते हैं चटनी, क्योंकि चटनी पड़ती है उसके अंदर, इमली की भी पड़ती है और धनिया की भी पड़ती है। धनिया लेंगे, लहसुन और हरी मिर्च लेंगे और लेंगे थोड़ा सा पुदीना। पुदीने की मात्रा धनिया की मात्रा से थोड़ा सा हम कम रखेंगे और डालेंगे थोड़ी सी चीनी और थोड़ा सा हम डालेंगे इसमें हींग और डालेंगे इसमें काला नमक। काला नमक डालने से टेस्ट बहुत अच्छा आता है इस चटनी में। और थोड़ा सा डालेंगे जीरा पाउडर, अगर आपके पास साबुत जीरा है तो आप वो डाल सकते हो। और डालेंगे इसमें हम नींबू का रस। यहाँ हम नींबू का रस से चटनी बनाएंगे, बहुत ही अच्छी चटनी बनती है। ये देखिए हो गई मेरी चटनी तैयार। अगर आपको इसे ज़्यादा पतली करना चाहते हो तो और पीस लीजिएगा। ये होगी हमारी धनिया की चटनी तैयार। अब जाते हैं हम गैस की तरफ, चढ़ाएंगे हम एक पैन, उसमें डालेंगे हम थोड़ी सी इमली।
और डालेंगे गुड़। यहाँ पर आप इस चीज़ का ध्यान ज़रूर रखिएगा कि इमली की मात्रा से ज़्यादा आपकी गुड़ की मात्रा होनी चाहिए, क्योंकि इमली बहुत खट्टी होती है। तो अब डालेंगे इसमें हम पानी। पहले पानी आप थोड़ा सा गिरिएगा, फिर हम गैस को ऑन कर देंगे। और जब आपको लगे कि पानी की मात्रा इसमें कम हो रही है, क्योंकि बनने के बाद पानी की मात्रा थोड़ी कम होनी स्टार्ट हो जाती है, तो थोड़ा पानी आप और गिर सकते हैं। यहाँ आप पे डिपेंड करता है कि आप चटनी गाढ़ी पसंद करते हो या पतली पसंद करते हो। तो आप इसको जब ये बन जाए तो अब हम लेंगे छन्नी की सहायता। एक बर्तन में हम या एक बाउल में आप छन्नी रखिए और इसको हम इसमें डालकर छान लेंगे, क्योंकि इसमें बीज होते हैं और थोड़े से मोटे मोटे गूदे भी होते हैं, तो वो इससे निकल जाएगा। तो इस तरह कर कर हम चटनी हमारी ये अब डालेंगे इसमें मसाले। थोड़ा सा डालेंगे इसमें हम काला नमक, थोड़ा सा डालेंगे इसमें हम सफ़ेद नमक और डालेंगे इसमें हम थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर और डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर। थोड़ा तीखा, खट्टा, मीठा सबका स्वाद इस चटनी में आएगा। अब मिला लीजिएगा। ये हो गई हमारी इमली की चटनी तैयार। देखिए खट्टी मीठी तीखी धनिया चटनी भी तैयार हो चुकी है और हमारी इमली की चटनी भी तैयार हो चुकी है। दोनों चटनी हमारी हो चुकी है रेडी। अब जाते हैं हम वापस कढ़ाई की तरफ। डालेंगे इसमें हम तेल। तेल हमारा हम मीडियम फ्लेम में गर्म करने रख देते हैं, जब तक आ जाते हैं वापस अपने बैटर की तरफ हम। अब हमको बैटर को फेंटना है। दाल का बैटर को या तो आप लेफ्ट हैंड लेफ्ट है लेफ्ट साइड से फेंटिए या फिर आप राइट हैंड से फेंटिए, जैसे भी फेंटिए, लेकिन डायरेक्शन आपका एक ही होना चाहिए, तभी आपके जो ये बैटर है बहुत फ्लफी होगा। ये देखिए फेंटते फेंटते देखो कितना रुई जैसा सॉफ्ट बिल्कुल नरम सा हमारा डो बना है। तो हमको ऐसा ही डो चाहिए जैसे मक्खन होता है ना, उस टाइप का डो। देखिए बिल्कुल बना है ना हमारा डो, इस तरह ही बनना चाहिए आपका बैटर हमारा बन चुका है। अब इसको टेस्ट कर लीजिए, अगर मन में संतुष्टि है कि हमारा अच्छा बना है तो मत कीजिए, लेकिन जब मन में नहीं है तो बैटर ऊपर हमारा पानी में तैर रहा है, इसका मतलब हमारा बिल्कुल परफेक्ट हमारा बैटर बना है। अब इसमें डाल लेते हैं थोड़े से हम मसाले, वो भी आपके लिए बिल्कुल ऑप्शनल है। जीरा डाल लीजिएगा थोड़ा सा, थोड़ा सा इसमें हम अजवाइन डाल लीजिएगा, क्योंकि उड़द दाल डली है इसमें तो थोड़ा डाइजेशन के लिए अच्छी रहती है। और थोड़ा सा हम इसमें हींग डाल लेंगे। हींग डालने से बड़े में बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, बहुत अच्छा लगता है इसमें दही बड़ा हमारा। तो अब इसको हम मिला लेंगे। ये देखिए इसको मिलाकर अच्छे से मिला लेंगे। नमक हमने इसमें अभी नहीं डाला है, क्योंकि नमक हमने ऑलरेडी दही में भी डाला है, दही के पानी में भी डालेंगे, चटनी में भी डाला है, सब में डाला है। तो अगर आप डालना चाहते हो तो आप डाल सकते हैं। तो अब यहाँ पर हमने पानी लिया है एक बर्तन में गुनगुना। यहाँ आप गुनगुना पानी लीजिएगा, थोड़ा सा इसमें चीनी पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा हम इसमें हींग डालेंगे, या फिर आप नमक भी डाल सकते हो। तो अब डालेंगे इसमें हम थोड़ी सी दही। दही मैंने यहाँ इसलिए डाली है क्योंकि जब गरम गरम बड़े हम इसमें डालेंगे ना तो दही का फ्लेवर जो है ना इसमें जाएगा, तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसमें।
अब अलग बर्तन में निकालेंगे हम दही। अब बड़ा है तो दही तो साथ में चाहिए ही, तो दही को आप फेंट लीजिए। अब दही आप यहाँ पर थोड़ा पतला रखना चाहते हो तो पानी डाल सकते हो, नहीं रखना चाहते तो इसको किसी भी मथनी से या किसी चीज़ से भी आप इसको फेंट सकते हो। तो पतला आप इसे कर लीजिएगा। अब डालेंगे थोड़ी सी चीनी, इसमें पीसी हुई चीनी डालेंगे और थोड़ा सा नमक डालेंगे और अब इसको हम मिला लेंगे। चीनी और नमक का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है इस दही में। देखिए अब इसमें हम बनाकर हम भिगोएंगे, इसलिए आप तैयार रहिए बड़े बनाने के लिए। फटाफट आप बड़े बनाइए, बड़ा बनाना बहुत आसान है। अगर आपसे बड़े नहीं बनते हैं तो थोड़ा सा हाथ में पानी लगा लीजिएगा और वो फटाफट फटाफट दही हमारे बड़े हमारे इसमें डालते जाइएगा। बहुत इजी से बन जाते हैं। हाथ से नहीं बनते तो आप चम्मच से बना लीजिए। देखिए छोटे छोटे बड़े, बड़ों का साइज आप अपने हिसाब से रखिएगा, छोटा चाहिए छोटा, बड़ा चाहिए तो बड़ा रख लीजिए। मैं यहाँ छोटे छोटे बड़े बना रही हूँ। ये देखिए सबको आप पलट लीजिए। फ्लेम यहाँ पर हमारा अब मीडियम कर लीजिएगा, क्योंकि अगर हाई फ्लेम में कीजिएगा तो ऊपर से आपको ये पके हुए नज़र आएंगे और लेकिन अंदर से बहुत ही वैसे रहते हैं, कच्चे रहते हैं। तो इसलिए आप इसको मीडियम फ्लेम में अच्छे से बनाइएगा, लो या मीडियम फ्लेम में। ये देखिए ऐसे करके आप इसको बना लीजिएगा। साइज़ अपने हिसाब से रखिए, छोटा बड़ा। तो ये हमारे बड़े रेडी हो रहे हैं। तो जब जब ये गरम गरम बड़े को आप दही वाले पानी में डालिएगा तो फिर ये बड़े फूल जाते हैं। थोड़ी देर के लिए इसको रख दीजिएगा और फिर बड़े हमारे फूल जाएंगे। फिर हम बनाएंगे इसका दही बड़ा। तो देखिए मैंने बड़े निकाल लिए हैं, जितने बड़े की मुझे अभी ज़रूरत है मैं उतने ही बड़े को तली हूँ। तो अब सब बड़ों को एक बार और दोबारा से आप कढ़ाई में डालिए और फिर इसको निकालिए तो बड़ा स्वाद जो होता है ना बहुत अच्छा हो जाता है। अब हमारा जो पानी था गरम गरम और गरम गरम हमारा बड़ा है, इसमें डाल दीजिए। अब इसको ढक कर थोड़ी देर के लिए रख दीजिएगा ताकि बड़े हमारे फूल जाए। इसका एक फ़ायदा और भी है, बड़े हमारे फूलते भी हैं। दूसरा है जो इसमें ऑयल रहता है ना, तेल हमारे बड़े में, वो भी निकल जाता है। तो काफ़ी तेल तो इसमें से निकल जाता है। तो देखिए हाथ से निचोड़ के देखो तो कितना सॉफ्ट बड़ा हमारा बना है। ये देखिए आप निचोड़ो, ये देखो टूट भी रहा है, मतलब इतना सॉफ्ट हमारा बड़ा बन चुका है। तो सभी बड़ों को अब हम ऐसे कर लेंगे, इसका पानी हम अच्छे से निकाल लेंगे। दही पानी मैंने इसलिए बनाया कि देखो जो हमारा पानी दही में गया है तो दही भी थोड़ी सी गई होगी, तो इससे टेस्ट क्या बहुत अच्छा हो जाता है। तो आप भी ऐसे ज़रूर कीजिएगा, आपको खुद कुछ टेस्ट में अलग नज़र आएगा। अब बना लेते हैं हम दही बड़े। तो देखिए हमारे बड़े बिल्कुल सॉफ्ट हो चुके हैं पानी में डालकर। अब आप इसको ऐसे सर्व कर सकते हो या फिर आप इसको तोड़कर भी कर सकते हो, जैसे आप चाहते हो वैसे कीजिए। अब डालेंगे उसके ऊपर हम दही और फिर डालेंगे इमली की चटनी, फिर हरा धनिए की चटनी और फिर डालेंगे इसके ऊपर जो जो आपको डालना है, जीरा पाउडर, जो डालना है वो डालिए। तो रेडी हो जाएंगे हमारे बिल्कुल दही भल्ले या दही बड़े। कैसी लगी आपको ये रेसिपी ज़रूर बताइएगा और ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यकीन मानिए बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही मुलायम रुई जैसे मेरे ये दही भल्ले बने। आप इसको इस तरीके से बनाइएगा ना तो आपके दही बड़े बहुत ही अच्छे बनेंगे। वीडियो अगर पसंद आए तो नहीं नहीं लाइक नहीं, दो बड़े एक्स्ट्रा खा लीजिएगा। वीडियो अगर पसंद नहीं आए तो एक बड़ा कम खा लीजिएगा, लेकिन खाइएगा ज़रूर और बनाइएगा ज़रूर। तो देखिए मेरा दही बड़ा बहुत ही अच्छा बना, ज़रूर बनाइएगा इस ट्रिक से, आपको बहुत पसंद आए।